क्यों आरोप लगता है आपकी पार्टी पर, आपकी सरकार पर? आप कह रहे हैं इंक्लूसिव ग्रोथ और प्रो इनकम्बेंसी। एक तो पहले बात जाऊंगी इंक्लूसिविटी पर, क्यों आज सोसाइटी में, क्यों हमारे समाज में आज इंसान इंसान के खिलाफ नजर आता है, हेट प्रमोट करते हैं, ये विपक्ष का आप पे आरोप है। सोनिया गांधी जी ने बड़ा लेख लिखा है आज, राहुल गांधी जी रोज आए दिन ट्वीट करते हैं कि आपकी पार्टी संदेश देती है हेट का। और रामनवमी के दौरान जिस तरह की हिंसा हुई है उसमें कहा जाता है कि सैफरन समाज, आपकी पार्टी को कहा जाता है सैफरन समाज का एक हिस्सा, भगवा रंग का एक हिस्सा, भगवा ने प्रवोक किया, दूसरी तरफ से माइनॉरिटीज ने उस पर रिएक्ट किया और जगह-जगह तलवारें निकली हैं, पेट्रोल बम निकले हैं, ईंटें, लाठी, बहुत कुछ हुआ है। और ये सिर्फ विपक्ष के राज्यों में नहीं हुआ, ये हुआ है BJP के राज्यों में, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, चाहे वो गोवा हो या फिर गुजरात हो। ऐसा क्यों है, क्यों हेट प्रमोट हो रहा है?
देखिए, मैं इसका थोड़ा लंबा उत्तर दूंगा। पहली बात हमको समझनी चाहिए कि आपने कहा कि हेट की राजनीति की जा रही है, इसके, इसको और गहराई से देखने की ज़रूरत है। इसको और गहराई से देखने की ज़रूरत इस दृष्टि से है कि आप ये मानेंगे कि जब प्रधानमंत्री मोदी जी देश को मजबूती की ओर ले जा रहे हैं तो इस देश में बहुत से ऐसे लोग हैं जो देश के कमज़ोर करने के साजिशों के भी, षड्यंत्र के भी पार्ट एंड पार्सल बन रहे हैं। इसलिए ये कोई, ये कोई इतना ही नहीं है, बार बार ऐसी बहुत सी घटनाएं होती हैं। मैं आपको उदाहरण के साथ बता सकता हूं जिसमें देश की तस्वीर बदले, देश की तस्वीर खराब हो, देश की तस्वीर धूमिल हो, इसका एक बहुत बड़ा इकोसिस्टम के तहत प्रयास होता है।
भारत के अंदर से?
जी बिल्कुल, भारत के अंदर बहुत से लोग हैं राजनीति।
कांग्रेस पार्टी, विपक्ष की पार्टी।
मैं फिर कहूंगा कि ये, ये इनकी समझ में कितना आता है ये जाने, लेकिन मैं अगर आप से कहूंगा, ये जानना चाह, बताना चाहूंगा आपको कि कांग्रेस पार्टी बहुत आजकल ये आर्टिकल्स लिखकर, सोनिया गांधी जी, राहुल जी ट्वीट करके, इन्होंने भारत को समझा नहीं और इन्होंने भारत को जाना नहीं। ये क्या इनको खुद मालूम है कि नेहरू जी के ज़माने में, इंदिरा जी के ज़माने में और राजीव जी के ज़माने में 887 राइट्स हैव टेकन प्लेस। मैं कांग्रेस की बात नहीं कर रहा हूं, मैं इनके ज़माने की बात कर रहा हूं। I am talking about Nehru ji, I am talking about Indira ji, I am talking about Rajiv ji. 887 riots हुए हैं। What answer they have to give about that? Number one, riots या सांप्रदायिक भावनाओं को बढ़ाना ये गलत है, इसकी निंदा होनी चाहिए। लेकिन मैं ये भी जानना चाहता हूं और मैं ये देश की जनता को बताना चाहता हूं कि ये वोट बैंक पॉलिटिक्स, ये, अ, सेकुलरिज्म के नाम पर अपीजमेंट ये इतने सालों तक किन लोगों ने किया है और किन लोगों ने इस देश को डिवाइड करके रूल करने का प्रयास किया है। आज ये लोग बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हैं। तो पहली बात तो यह है कि इनका जो इंटेंशन रहा है, देखिए इनकी जो करतूत रही है, इनका जो इतिहास रहा है, इनके जो कार्य रहे हैं, वह स्पष्ट बताते हैं कि इन्होंने समाज को बांटने के लिए हर संभव प्रयास किया है और इन्होंने वोट बैंक की पॉलिटिक्स की ही राजनीति की है। और आज जब भारत सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास होकर के आगे बढ़ रहा है, तो उसमें डिस्ट्रक्टिव एलिमेंट्स अपने अपने तरीके से काम कर रहे हैं। We have been very clear right from 1951 that justice to all, appeasement to none. सबका साथ, सबका, सबको न्याय मिले, लेकिन तुष्टिकरण किसी की नहीं होगी। और इस दृष्टि से भारत मजबूती के साथ आगे बढ़ रहा है। इसकी पिक्चर को खराब करने का काम किसने किया है? मैं कोई उदाहरण देकर के नहीं बताना चाहता हूं, लेकिन कई लोग बहुत बहुत से प्लेकार्ड्स लेके खड़े हो जाते हैं, देश मुसीबत में है, मैं डर रहा हूं, मैं ये हो रहा हूं, मैं वो हो रहा हूं।
Muslims under attack, Indian Muslims under attack
हाँ, ये, ये, हाँ, ये सब कुछ, कुछ लोग इस तरीके से करते हैं। अब आप बात लीजिए अभी के रिसेंटली रामनवमी के इंसिडेंट्स की। मध्य प्रदेश में भी घटना घटी, गोवा में भी घटना घटी, BJP राज्यों में भी घटना घटी। BJP राज्यों में तो तुरंत law and order has taken its own course and we have been no with the necessary activities which needed and law took its own course.
with bulldozers.
But हम ये जानना चाहते हैं कि राजस्थान में अभी तक तो अरेस्टिंग भी नहीं हुई है, और वहां के मुख्यमंत्री ने, क्योंकि मैं वहां सवाई माधोपुर में गया हुआ था, तो कहने लगे नड्डा आग लगाने आया है। इस तरीके के इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट्स और राजनीतिक चश्मा पहन करके अगर प्रदेश का मुख्यमंत्री देखता हो चीजों को, तो आप समझ सकते हैं कि उनके दिल में आज भी ऐसी समस्याओं को राजनीतिक चश्मे से देखने की आदत है। और ये घटनाएं निंदनीय हैं, लेकिन हाँ, मैं ये जरूर चाहूंगा और ये, ये जरूर, तहकीकात का विषय है कि ऐसी घटनाओं को कौन लोग अंजाम दे रहे हैं, कौन लोग इनकरेज कर रहे हैं और उसका उद्देश्य क्या है। और मुझे लगता है कि जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं और जो हैं वो उसके डेप्थ में जाएंगी और सामने चीजें आएंगी।
आपको कोई इल्म है क्या?
नहीं, मैं इल्म नहीं रखता हूं, लेकिन मैं, मैं इस तरीके से रामनवमी का दिन है, खुशी मना रहे हैं लोग और एकाएक टेन प्लेसेस पर जगह पर घटनाएं घटती हैं और फिर वो अनप्रोवोक्ड हैं, तो इसमें कुछ ना कुछ तो होगा।
अन अनप्रोवोक्ड हैं आप कह रहे हैं, लेकिन लोग डाल रहे हैं मुजफ्फरनगर की तस्वीरें कि भगवा पहने हुए लोग मस्जिदों पर चढ़ रहे हैं और कह रहे हैं टोपी वालों को भी राम बोलना पड़ेगा।
लेकिन नहीं, ये ठीक है, इस, इसीलिए मैंने कहा लॉ will take its own course, law will take its own course. और ये एजेंसीज इन बातों को देखेंगे कि, कि इन वीडियोस में भी कितनी सच्चाई है और कितना कितनी कितनी ऑथेंटिसिटी है, लेकिन कानून किसी को अपने हाथ में लेने के अधिकार नहीं है। और हम, मैं फिर आपको बताता हूं, as a responsible president of the Bharatiya Janata Party, हम बड़े स्पष्ट हैं।
तो आप।
यह देश सबके लिए बराबर की अपॉर्चुनिटी देना मोदी जी के नेतृत्व में आगे बढ़ रहा है, मजबूती के साथ आगे बढ़ रहा है। हाँ, इसको कुछ लोगों की बुरी आंखें लगी हुई हैं, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। अब वो किसी घटना के वो शिकार होते हैं या वो या वो मिस इन्फॉर्मेशन के शिकार होते हैं या किस तरीके की वो एक्टिविटी करते हैं, उनको भी मेन स्ट्रीमिंग करना हमारी जिम्मेदारी है।